Hi guys, welcome back to my YouTube channel. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं जो आपने time lapse देखा वो light trail time lapse था और ये मैंने फ़ोन से शूट किया है। अगर आप शूट करना चाहते हैं ऐसा time lapse तो आपको महंगा कैमरा लेना पड़ेगा, जैसे DSLR या और भी कोई कैमरा। बट यही time lapse आप फ़ोन से डायरेक्ट शूट कर सकते हैं। बस आपको दो एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी अपने फ़ोन पे। पहला है INTERVELOMETER, जो कि पेड सॉफ्टवेयर है। 120 रुपीज़ पे करना पड़ेगा आपको प्ले स्टोर में डाउनलोड करने के लिए। अगर आपको 120 रुपीज़ पे नहीं करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके वहां से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं आप। और दूसरा एप्लीकेशन है timelab, जो कि फ्री एप्लीकेशन है, आप डायरेक्ट प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो मेन काम है INTERVELOMETER का। तो चलिए देखते हैं हम इस सॉफ्टवेयर का यूज़ कैसे करें। तो पहला आप ओपन कर ले और यहाँ 3-4 सेटिंग आपको देखनी पड़ेगी। पहला है कॉन्फ़िगर करने का ऑप्शन देगा। कॉन्फ़िगर करने का मतलब है कि आपको एक पॉइंट देगा रेड कलर का, लाइक this, और आपको इसे टारगेट करना है अपने मेन कैमरे के शटर पे। तो आप मेन कैमरा खोल ले और इसे प्रो मोड में स्विच कर दे। मेन कैमरा के प्रो मोड में आप स्विच कर दे और रेड सर्कल को अपने शटर पे ले आए। पहला काम हो गया, ओके कर दे। ओके करने के बाद आपके पास 3 ऑप्शन खुलेगा। पहला ऑप्शन है कि कितने time के बाद आपको वीडियो स्टार्ट करना है, तो अपने हिसाब से 3 या 4 सेकंड रख ले जितने time के बाद आपको वीडियो स्टार्ट करना है। तो सेकंड ऑप्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको कितना फ़ोटो शूट करना है, कितना फ़ोटो आपका कैमरा डायरेक्ट लेते रहेगा। तो आप जितना ज़्यादा रख सकते हैं, जितना ज़्यादा रखेंगे उतना सेकंड का आपका वीडियो लंबा बनेगा। मिनिमम आपको 24 एक सेकंड के लिए रखना पड़ेगा। तो आप करीब 24 इंटू 5 कर दे अगर 5 सेकंड का करना है, 24 इंटू 6 कर दे अगर आपको 6 सेकंड का करना है। तो 24 मिनिमम रखिए 1 सेकंड के लिए और उसके हिसाब से आप बढ़ा दे time, जैसे 300 400 करीब रखिए अगर आपको 5-6 सेकंड चाहिए वीडियो। तो तीसरा है इंटरवल। इंटरवल होता है ये कि एक फ़ोटो और दूसरे फ़ोटो के बीच का time को कहते हैं इंटरवल। अगर आपका ऑब्जेक्ट तेज़ मूव कर रहा है तो इंटरवल आप कम रखें, अगर आपका ऑब्जेक्ट स्लो मूव कर रहा है तो इंटरवल आप ज़्यादा रख सकते हैं। जैसे आप ट्रैफिक का ले रहे हैं तो आप इंटरवल 1 सेकंड भी रख सकते हैं। अगर आप नॉर्मल लोग का ले रहे हैं, भीड़ भाड़ ज़्यादा नहीं है, तो इंटरवल 2 या 3, 4, 5 अपने हिसाब से रख सकते हैं। मतलब जितना ज़्यादा भीड़ होगा, जितना ज़्यादा मूवमेंट होगा, उतना इंटरवल कम रखे तो ज़्यादा अच्छा आएगा। तो ये सारा सेटिंग करने के बाद आपको एक चीज़ और करना है, अपने कैमरे पे जाए, जो प्रो मोड आपको दिख रहा है वहाँ पे शटर लिखा होगा या एस लिखा होगा। तो आप जितना ज़्यादा शटर रखेंगे, जैसे 1 रखें तो 1 सेकंड का आपको लाइट पास जितना कैप्चर करेगा 1 सेकंड का रखेगा। सिंपल वे में समझे तो शटर को जितना ज़्यादा रखेंगे उतना ज़्यादा आपको मूवमेंट कैप्चर होगा। तो नॉर्मल 1 या 2 ऑफ सेकंड रख सकते हैं और आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका फोटो लेना स्टार्ट हो जाएगा। मेन चीज़ की आप यूज़ करें ट्राइपॉड या मोनोपॉड, मतलब ऐसा कुछ कि वीडियो स्टेबल रहे, मतलब फोटोज़ जो ले वो स्टेबल रहे, फ़ोन स्टिल रहे, मूवमेंट ना हो, हाथ से शूट ना करे, किसी चीज़ में आप फिट कर दे या ट्राइपॉड आप छोटा सा ले ले तो उसमें वीडियो बना सकते हैं आप इसे लेके, क्योंकि मूवमेंट आएगा तो वो ख़राब हो जाएगा।
इसे करने के बाद, फोटो लेने के बाद सेकंड ऑप्शन आपके पास आता है क्रिएट करना अब वीडियो फॉर्म में उसको। फोटोज जो आपने लिया उसे वीडियो फॉर्म में क्रिएट करना। सेकंड सॉफ्टवेयर अब यूज़ होगा। timelab आपने डाउनलोड किया, उसमें क्रिएट आप फोटो से timelapse बनाने का ऑप्शन देगा, ये इसे क्लिक कर ले और वहाँ फोटो सेलेक्ट करने का ऑप्शन देगा। तो स्टार्ट टू एंड जितना फोटो वहाँ है आपकी गैलरी पे या कहीं सेव हुआ है, तो स्टार्ट टू एंड आप सेलेक्ट कर ले और आप ऑप्शन देगा कि कितना रिजोल्यूशन और कितना फ्रेम में आपको चाहिए, तो आप मैक्सिमम सेट कर ले सब रिजोल्यूशन और फ्रेम और ओके कर दे और आपका वीडियो क्रिएट हो जाएगा डायरेक्ट और आपके फ़ोन पे डायरेक्ट सेव हो जाएगा और बहुत अच्छा आपका वीडियो क्रिएट हो जाएगा बिना यूज़ किए DSLR।